नमस्कार दोस्तों जजजर जिले से बड़ी खबर आ रही है जजजर जिले के उपायुक्त डीसी शामलाल पूनिया ने तमाम जिलावासियों से अनुरोध अपील करते हुए कहा है कि तमाम जजजर जिलावासी सजगता सतरकता वैसावधानी बढ़तें ताकि कोरोना जैसी इ कि अमाम अधिकारियों की बैठक लेते हुए नवनियुक्त डीसी शामलाल पूनिया जी ने आज जिलावासियों से आहवान किया है आईए सुनवाते हैं आपको क्या कहा जिला उपायुक्त शामलाल पूनिया जी ने पहली और दूसरी लेहर के बाद अब तीसरी लेहर की चर्चाएं चल रही है तो जजजर प्रशाशन के ओड़ से क्या विए उस्था हैं है किसी ले इसमें जो भी सब्डिविजन्स हैं उसमें बजज स्टेट्स को स्टेम्स को में अभी एगवाइस भी किया इंस्टेक्श करने का प्लान है साथ ही जो गाहूं में एक मिसन मोड में जो आई-सी एक्टिविटी उसको भी ले जाने का प्लान है ताकि लोगों में एक अवेर्नेस बनाई जा सकेगी मास्के जो उप्योगीता है इस पर और जो कोविड एप्रोप्रेट बियेवेर है उसको अच्छे से लोग इसका पालन करें आने वाले समय में किसी भी तरह की जो विफदा से भी बचाने में हमारे लिए साही सिल्द हो चकता है तो इन दो फ्रेंट में भी कारी चल रहा है आज इस बारे में ने सुबह सिविल होस्पिट बाजुर्गट का भी इंस्पेक्शन किया है मेडिकल इनके माध्यम से जन जन तक यह संदेश जाना है और मैं अपील करना चाहूंगा सभी जजरवासियों से कोवेड का जो अभी खत्रा है वो कम आकडों में भली हो गया हो लेकिन आगे आने वाले टाइम में हमें और अधिक सावचित होने की ज़रुरत है चाहिए वो पोस्ट कोविड कोंप्लिकेशन की बात हो या अन्य इससे जो निकलने वादे कोई भी आने वारे समय में कोंप्लिकेशन आते हैं उनसे बचाव के लिए आप अपना खुद का और अपने स्वजनों का ध्यान रखें यह आपकी और हमारी सब की साजी जिम्मेदारी है तो आप भी अ जीदगी के साथ ग्राउंड लेवल रिपोर्टिंग शुरू कर दी है हर प्रस्तिती से निपटने के लिए पूरी सुरक्षात्मक विवस्था के साथ कदम बढ़ाई जा रहे हैं डीसी सोमगार को अपने कारियल में संबंदित अधिकारियों की बैटक में जानकारी दे रह है और वे विस्वास दिलाते हैं कि जज्जर जिले में कोरोना रोक्थाम की दिशा में परभावी रूप से कदम उठाएंगे उन्होंने बताया कि शहरी वे गरामीन छेत्र में संबंदित SDM नेमित तोर पर आमजन को वेक्सिनेशन के प्रती प्रेरित करें बहतर स्वास्त सेमाय प्रदान करने के लिए जज्जर जिले में स्वास्त विभाग की और से CHC वे पीची स्तर पर मॉनेटरिंग सुनिश्चित होगी प्रियावरण के प्रती सार्थत पहल करते हुए जज्जर जिले के गाउं में विक्सित होंगे आक्सिजन पार्क डीशी शामलाल पूनिया ने कहा पाइलेट प्रोजेक्ट के तहट 14 गाउं चिननेत मंगलवार को गठित टीम प्रती खंड दो गाउं का दोरा कर त्यार करेगी रूप रेखा हरित्व स्वच वातवरन मनाए रखने तथा प्रदूशन डियंतरन के दिशा में परियावरन के प्रती जजजर जिला प्रसासन अपना दाईत्व निभाने के लिए सजग है प्रसासन की और से चोदा गाउं को पाइलेट प्रोजेक्ट के रूप में लेते हुए आक्सिजन पार्क विक्सित करने की सार्थक पहल की जा रही है यह जानकारी डीसी शामलाल पूनिया ने दी वे सोमार को लगू सचीवाले सबागार में परियावरन संडरक्षन के तहट आक्सिजन पार्क को त्यार करने बारे संबंदित अधिकारियों को आवशक दिशा निर्देश दे रहे थे इस समसर पर एडिसी जगनिवास, बीई ओ जिला परिशद, तिरलोक चंद, एसडिम जजजर सिखा, एसडिम बेरी रविंदर कुमार, एसडिम बादली विसाल कुमार, एसडिम बाहदुरगड हितिंदर कुमार, सीटीम सिवजित भारती, डी आरो बस्तिराम, डीडी पीओ ललीता, वर्मा, डी आई ओ, अमित बंशल, डी एच अपसी मनीशा महरा, सीजी एम सीए सुपरिया सिनहा सहित अन्य संबनित अधिकारी मौजूद रहे सार, ओक्सिजिन पार्क विक्सित करने की अपकी पाइलेट प्रोजेक्ट के ताहती होजना है, तो क्या तियरियां की जा लिए, कैसे तियर किये जाएंगे उक्सितिक में, उनमें एक इंटर डिपार्टमेंटल टीम बनके और जो उनीस सोटलिस्टेट गाउं हैं, उनमें पांस से लेकर दस एकड़ के बीच में जो पंचाय ते जमीन उस पे बड़िया फेंसिंग करके पानी का प्रोजीन कराके, और गाउं गाउं से एक जो यूक्स की टीम है, उसको रॉपिन करके एक आइडिया है कि पाइलेट की तोर पे इन गाउं में ऑक्सिजन पार्क की र सताई है कि हमारे मदद करने के लिए, तो कल से इस पे कारे शुरू हो जाएगा और अगले सता तक इसकी रूपरेका बन जाएगी किस रिशा में आगे काम किया जाना है.